You all to beat the street. आज हम आपके सामने लाए हैं एक ऐसी कंपनी जो लगभग पूरे पिछले साल में अगर हम बात करें तो थ्री एक्स हो चुकी है। पचास रुपये शेयर ट्रेड करता था वो आज वन सिक्सटी वन फिफ्टी फाइव के बीच जाकर और आज वापस से वन फोर्टी फाइव के करीब ट्रेंड कर रहा है। स्टॉक को पूरा एनालाइज करेंगे और बताएंगे कि क्या इस कंपनी में अभी लगाने की चांसेस बनते हैं, कब करना चाहिए बाई, कब करना चाहिए सेल और क्या टारगेट्स हो सकते हैं, इस स्टॉक में अब कितना पोटेंशियल बचा हुआ है। तो वीडियो को एंड तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शुरुआत करते हैं MEGHMANI organics लिमिटेड के और साथ ही साथ बात करेंगे कंपनी में अभी एक एनसीएलटी और रीस्ट्रक्चरिंग का जो चीज़ चल रही है वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से वो चीज़ें चेंज होगी। तो पूरी वीडियो को एंड तक देखना, हर चीज़ को इन डिटेल इन डेप्थ आपको समझ आएंगे। और अगर आप MEGHMANI organics के शेयर होल्डर हैं तो आपको चैनल सब्सक्राइब करके रखना चाहिए, क्योंकि आपको सारी अपडेट्स हम फास्टेस्ट देने की कोशिश करेंगे अब आगे आने वाले समय में। तो पूरी समझते हैं और साथ ही साथ जिसने अभी तक MEGHMANI organics के बारे में कभी नहीं पढ़ा उसको भी हम समझाएंगे कि क्या कंपनी करती है और कितना पोटेंशियल कंपनी के स्टॉक में अब बनता हुआ नजर आता है। तीन हज़ार पाँच सौ सोलह करोड़ का मार्केट कैप के साथ टू पॉइंट सिक्स फाइव के प्राइस टू बुक वैल्यू की यहाँ पर कंपनी है। इसके अलावा वन थर्टी एट रुपीज़ का करंट प्राइस है जो कि अभी फ्लक्चुएट हो गया होगा क्योंकि वीडियो में बना रहा हूँ, उसके बाद थोड़ा सा एक दिन बाद अभी आपको मिलेगी वीडियो, तो उसके बाद उस दिन प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है। बट अगर हम देखेंगे MEGHMANI organics करती क्या काम है, तो यहाँ पर तीन काम इनके मेन हैं जिससे इनका रेवेन्यू आता है। एक है इनका पिगमेंट प्रोडक्ट जिसका यूज किया जाता है इंक प्रिंटिंग में, प्लास्टिक में, प्लास्टिक पेंट में, मतलब कि टेक्सटाइल में, लेदर इंडस्ट्री में और रबर इंडस्ट्री में। वहीं अगर हम बात करें कि company crop protect crop protection मतलब कि हमारे जो होते हैं खाद बीज के पेस्टिसाइड्स और उनकी जो दुकानें होती है वो भी इन चीज़ों का इंसेक्ट कंट्रोल हो गया, क्रॉप एप्लीकेशन हो गया और नॉन क्रॉप एप्लीकेशन में भी कंपनी यूज़ किया जाता है इनका प्रोडक्ट। और फूड ग्रेन स्टोरेज में जो भी प्रिजर्वेशन के जो आइटम्स होते हैं जिनमें जो केमिकल्स जो लगाए जाते हैं वो भी MEGHMANI organics बनाती है। तो ये कंपनी के जो हैं ये सबसे खतरनाक दो काम है। और इसके बाद एक और काम आता है वो कास्टिक सोडा का प्लांट है कंपनी का, जो मेघमणि फिनकेम लिमिटेड के नाम से जाना जाता है, जो MEGHMANI organics लिमिटेड की ही एक सब्सिडरी के रूप में करता है काम। और इसके बारे में हम अभी चल रही है रिस्ट्रक्चरिंग, उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को थोड़ा सा लंबी होगी बट स्ट्रेच पूरी आपको एंड तक देखनी है। जब आपको टाइम मिले तब देखें, बट पूरी एंड तक देखें ताकि आपको समझ में आए कि प्राइस ऊपर बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि केवल वैल्यूएशंस और केवल ये देखने से काम नहीं होता है। अभी कंपनी क्या काम कर रही है और कितना वैल्यूएशंस अब बाकी है और कितना पोटेंशियल अनलॉक होने की संभावनाएं बनती है वो देखना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है वो है पिगमेंट का, जिससे 29% ऑफ रेवेन्यू आता है, और एग्रोकेमिकल का जिससे 44% रेवेन्यू आता है। Company top three global phthalocyanine based pigment players में आती है और 14% ग्लोबल मार्केट शेयर कंपनी का है। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा कंपनी का मार्केट शेयर है। Three vertically integrated manufacturing facility है कंपनी के पास। इसके अलावा कंपनी के पास एग्रोकेमिकल में भी one of the largest pesticides maker है कंपनी इंडिया में। इसमें इनका जो मेन आता है वो टू फोर डी इसके अलावा भी बहुत सारे नाम हैं, आप देख सकते हैं इतने सारे कंपनी केमिकल्स बनाती है, जिनका कंपनी का जो अगर हम प्रेजेंस की बात करें सेवनटीन स्टेट्स और तीन हज़ार डीलर का नेटवर्क है, जो कंपनी को एक यूनिक कैपेसिटी और कैपेबिलिटी तक पहुंचाता है कि यार कितना तगड़ा इनका काम यहाँ पर होता है। इसके अलावा कंपनी की जो अभी जो स्ट्रॉन्गली कैपेसिटी है वो यहाँ पर डबल होने वाली है टू फोर्टी कैपेसिटी, जिसके बारे में हम कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स में भी बात करेंगे। और साथ ही साथ कंपनी ने अपना पच्चीस करोड़ रुपए और लगाए हैं to expand our formulation plant, जहाँ से कंपनी के जो केमिकल्स हैं वो बनते हैं। इसके अलावा कंपनी मल्टीपर्पज़ प्लांट पे भी काम कर रही है, जो आने वाले क्वार्टर फाइनेंशियल ईयर में आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा क्लोरो अल्काइली एंड डेरिवेटिव में भी कंपनी का काम है, जो कंपनी को fourth largest chloro alkali producer in India बनाता है। 695 करोड़ कंपनी इन्वेस्टमेंट कर चुकी है, जो कंपनी के backward integrated ECH, CPVC and additional caustic soda capacity CPP project को इंश्योर करता हुआ नजर आएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कंपनी को अपने आप में यूनिक बनाती है। इसके अलावा कंपनी की जो आप देख सकते हैं ग्रोथ वो पिछले साल में काफ़ी तगड़ी रही है। इसके अलावा कंपनी का फाइव ईयर का C G R thirty five percent है, जो कंपनी को एक यूनिक कैपेबिलिटी प्रोवाइड करता है। आप देखेंगे growth in terms of numbers अगर हम बात करें तो काफ़ी तगड़ी है। और यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हमारे को यहाँ पर अभी मैं पहले आपको वो हाईलाइट कर देता हूँ और उसके बाद हम चलेंगे कि ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं आए हैं ऐसे इतना एफ आई आई प्रमोटर और इनके से, क्योंकि वहाँ पर आप देख सकते हैं एक काफ़ी बड़ा चीज़ है जो कंपनी की चेंज होने वाली है, डीमर्जर होने वाला है। तो वहाँ पर मेरे हिसाब से मेरे को जो लगता है ज़्यादा लोग उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं लेना चाहते बड़े लोग, तो इसलिए वो वहाँ से धीरे धीरे निकले हैं। पिछले साल में अगर आप देखोगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न लगभग सेम रहा, तो इसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस आने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम बात करते हैं कंपनी प्रमोटर्स की तो वहाँ पर भी कोई बड़ा चेंज देखने को नहीं मिलता है। बट अब हम आ जाते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स और क्वार्टर फोर और उसके बाद सीईओ मैनेजमेंट की क्या कमेंट्री है वो हम ये देख सकते हैं आप। कंपनी के मैनेजमेंट ने क्या बोला है ये अपने रिजल्ट्स के लिए। तो कंपनी ने बताया कि कंपनी इस कैपेसिटी यूटिलाइजेशन की अगर हम बात करें तो कंपनी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन में पिगमेंट वाले सेक्टर में 77% डिवीजन को यूज़ किया है, एग्रोकेमिकल में 76%। तो कंपनी ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं डिसेंट लेवल पे काम कर रही है, कैपेसिटी का जो यूज़ कर रही है। और इसके अलावा कंपनी अपने आप को और अपग्रेड कर रही है प्लांट और जो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली प्लांट हो। इसके अलावा कंपनी ने अपनी जो कैपेसिटी है उसको डबल डाउन कर दिया है। अगर हम बात करें टू फोर डी प्लांट की तो वो यहाँ पर सबसे जो है कंपनी को और कैपेसिटी को एक्सपेंशन में कंपनी की हेल्प करेगी। फॉर्मुलेशन प्लांट जो कि कंपनी का जी I D C Panoli में है, वो यहाँ पे कंपनी ने कहा कि वो कमर्शियल प्रोडक्शन है उसका फाइनेंशियल ईयर 21 में स्टार्ट हो जाएगा। The revenue of these plants will aid financial year 22 contribution में काफ़ी हेल्प मिलेगी कंपनी को। मल्टीपर्पज प्लांट है उसकी अभी इन्होंने नई कमेंट्री जारी की है, जो पहले बोल रहे थे फाइनेंशियल ईयर 22 में, वो अब बोल रहे हैं फाइनेंशियल ईयर 23 में यहाँ पर शेड्यूल किया गया है और वो उस टाइम बिल्कुल कार्यरत होगा और उसकी भी यहाँ पर रेवेन्यू ऐड होगी। तो कंपनी काफ़ी ग्रोथ कंपनी है इन टर्म्स ऑफ हम बात करें नंबर्स और in terms of growth company में काफ़ी पोटेंशियल है, क्योंकि कंपनी लगातार अपनी कैपेसिटी एक्सपेंड कर रही है, क्योंकि उनको लगता है कि काफ़ी नई नई यहाँ पर चीज़ें आने वाली है जो डिमांड को ड्राइव करेगी। We are exploring opportunity into new new pigments वो बनाने की भी यहाँ पे कंपनी कोशिश कर रही है। कंपनी की बैलेंस शीट है उसको स्ट्रॉन्गर बनाने के लिए फाइनेंशियल फ्रंट पे भी काफ़ी मेहनत की जा रही है। नेटवर्किंग कैपिटल डेज भी डिक्लाइन हुए हैं, डेट इक्विटी रेशो भी इंप्रूव हुआ है और ये चीज़ें हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी, इन सब चीज़ों में कंपनी को हेल्प मिल रही है। कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी तगड़े हैं। इसके अलावा एनसीएलटी ने थर्ड मई को इनकी जो रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम थी उसको अप्रूव कर दिया गया है, जो कि कंपनी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। कंपनी उसको जो स्ट्रीमलाइनिंग करना चाह रही है अपने पूरे बिजनेस स्ट्रक्चर का, वो यहाँ पर हेल्प मिलेगी। कंपनी एग्रोकेमिकल और पिगमेंट बिजनेस है उसको डीमर्ज करके एक मेघमणि ऑर्गनोकेम लिमिटेड बनाना चाहती है, एमओसीएल, और वहीं इसके अलावा जो कंपनी बचेगी वो फिनकेम में चली जाएगी। तो ये पूरी जो है स्कीम और डिटेल में हम आगे समझने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें रहने वाली है। बट वहीं अब की हाईलाइट्स की अगर हम बात करें तो रेवेन्यू की आप बात कर सकते हैं। रेवेन्यू में आप देखेंगे कितना तगड़ा, और ग्रोस मार्जिन की बात करें 36 से बढ़कर 39.4% हो चुका है, जो कि 3% की ग्रोथ है और काफ़ी अच्छी तगड़ी ग्रोथ है। वहीं अगर हम बात करें रेवेन्यू की फ्रंट की तो 4000 से 4500 मिलियन का हो चुका है। वहीं क्वार्टर फोर के इबिडा इबिडा मार्जिन आप देखेंगे थोड़े से यहाँ पे घटे हैं और काफ़ी बढ़िया घटे हैं। बट हम बात करें कंपनी के ओवरऑल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मार्जिन की तो 16.7% से 7.7% हो चुके हैं। बट कंपनी अपने आप को स्ट्रीमलाइन कर रही है और वो आने वाले क्वार्टर्स में आपको देखना होगा कि किस तरीके से यहाँ पर चीज़ें जो चेंज होती हुई नज़र आ सकती है, क्योंकि कंपनी एक ग्रोथ कंपनी है और इसमें कहीं ना कहीं थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं जो थोड़ी डिस्टोर्टेड आती है नज़र क्वार्टरली फाइनेंशियल्स में। बट अगर हम देखेंगे overall in terms of growth company आने वाले टाइम में काफ़ी हद तक ग्रो करती हुई आपको नज़र आ सकती है, क्योंकि आ, मेरे को जो इनका फ्यूचर विजन लगता है वो काफ़ी तगड़ा लगता है। अगर हम पिगमेंट बिजनेस की बात करें तो भी आप देखें जो कंपनी का यूटिलाइजेशन है 76 से बढ़कर 88% हो चुका है, प्रोडक्शन बढ़ा है। नेट रेवेन्यू और एक्सपोर्ट की बात करें तो भी आप देख सकते हैं कितनी तगड़ी ग्रोथ कंपनी ने दी है। इबिडा की बात करते हैं तो इबिडा 13.9% से थोड़ा सा घटकर 13.5% होगा। पिगमेंट बिजनेस में यहाँ पे कोई ज़्यादा करेक्शन देखने को नहीं मिलता है। फाइनेंशियल ईयर 22 से बढ़कर पच्चीस हज़ार छः सौ चौरानवे, पच्चीस हज़ार छः सौ चौरानवे मिलियन से थोड़ा सा घट के पच्चीस हज़ार तीन सौ चौरानवे मिलियन है। कोरोना होने के बावजूद कंपनी का जो स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल और रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी तगड़े देखने को मिलते हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं कंपनी के क्वार्टर फोर फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी से ट्वेंटी वन को एग्रोकेम बिजनेस में बात करें तो काफ़ी हद तक कंपनी के डिसेंट रिजल्ट आए हैं और ग्रोथ दिखाई है। अगर हम बात करें एग्रोकेमिकल बिजनेस ने तो क्योंकि इस ये जो डिमांड थी उसको ज़्यादा चेंज वो होती नहीं है। इवन कोरोना हो या कोई भी चीज़ हो, अगर जिस बंदे को लगाना है, मतलब वो जो दवाई लगाते हैं अपने पौधों में और वो वो जो करना होता है वो यार मेरे को लगता है मोस्टली क्योंकि उनकी जो फसलें हैं उनमें जो छूट दी गई थी उनमें सब चीज़ें हो ही रही थी, उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। वहीं आप देखेंगे तो कंपनी ने काफ़ी ग्रोथ दिखाई है जो मेरे को काफ़ी तगड़ी लगी है, क्योंकि कंपनी की जो कैपेसिटी है वो यूटिलाइजेशन भी 54 से 81%, 30% का कैपेसिटी यूटिलाइजेशन बढ़ चुका है। वहीं अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 20 से 21 में तो 60% से 76%, तो ये काफ़ी मेरे हिसाब से आने वाले चीज़ों को ड्राइव करेगा अगर डिमांड यहाँ पर बढ़ती हुई और नज़र आती है तो। वहीं अगर हम बात करते हैं इबिटा मार्जिन की तो 17 परसेंट से 22.4 परसेंट का ग्रोथ यहाँ पर कंपनी का देखने को मिल जाता है। क्वार्टरली अगर रिजल्ट्स की बात करें तो आप पर आ, मेरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा वो है इबिटा मार्जिन का, जो कि यहाँ पे थोड़ा गिरा है, जो ही यहाँ पर कंसर्न पैदा करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वो यहाँ पर कोई भी चीज़ें ज़्यादा मेरे को मायने लगती नहीं है, क्योंकि अगर हम देखेंगे तो एम्प्लॉई एक्सपेंस का जो है वो यहाँ पर सबसे बड़ा और अदर एक्सपेंस का जो है सबसे बड़ा पार्ट यहाँ पर ग्रोथ होता हुआ नज़र आता है और इसी के कारण जो सारी चीज़ें हैं वो चेंज होती हुई नज़र आती है, क्योंकि ग्रॉस मार्जिन तो ओवरऑल टर्म्स में बढ़ा है, मतलब रेवेन्यू भी बढ़ा है तो और मार्जिन भी बढ़े हैं, तो ये सब चीज़ें तो सही है, बट जो कंपनी के जो कंपनी को अपने ऑपरेशनल परफॉर्मेंस को यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन करना होगा और वो मेरे हिसाब से लगता है मेरे को कि आने वाले क्वार्टर्स में, क्योंकि ये डीमर्जर और ये जो स्कीम चल रही है रिस्ट्रक्चरिंग, उससे यहाँ पर जो है वो रेवेन्यू प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो उसके जो फिगर्स हैं वो काफ़ी इंप्रूवड होते हुए नजर आएंगे। और वो यहाँ पर जो अभी डिस्टोर्शन दिखा हो रहा है ना सिक्सटीन पॉइंट सेवन परसेंट से सेवन पॉइंट सेवन परसेंट रह गया, वो यहाँ पर चीज़ें धीरे धीरे कम होगी। बट कंपनी का वहीं अगर हम देखेंगे कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा प्रोग्रेस फोकस है और साथ साथ पीपीई में भी कंपनी का काफ़ी इन्वेस्टमेंट हो रहा है, तो ये भी चीज़ें हैं जो कंपनी को ड्राइव करती हुई नजर आएगी। वहीं लॉन्ग टर्म बोरोइंग बढ़ी है जिसके कारण ऑपरेशनल परफॉर्मेंस कंपनी का गिरता हुआ नजर आता है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में भी यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट कंपनी की देखने को मिल जाती है। बट ओवरऑल अगर हम बात करें कंपनी की टोटल असेट साइड अगर हम बात करें तो तीन हज़ार मिलियन से कंपनी की जो असेट साइड है वो बढ़ती हुई नज़र आती है। कंपनी के मेन दो बिजनेस हैं जो मैंने बताया था, जिसमें कंपनी तीन global player among top three global player में पिगमेंट में आती है। एग्रोकेमिकल में भी कंपनी टॉप टेन प्रोड्यूसर्स में इंडिया में आती है, तो कंपनी का जो मार्जिन है काफ़ी तगड़ा है। इसके अलावा कंपनी की कैपेसिटी वो लगातार एक्सपेंशन मोड पे है, तो कंपनी को आने वाले क्वार्टर्स में और आने वाली जो टीम है, आने वाले जो साल है उसमें काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस की यहाँ पर उम्मीद है। हेल्दी बैलेंस शीट हो चुकी है, प्रॉफिटेबिलिटी, ग्रोथ और रिटर्न रेशो भी काफ़ी तगड़े हैं। डाइवर्सिफाइड कंज्यूमर बेस है, चार सौ प्लस कस्टमर कंपनी के पिगमेंट्स में, एग्रोकेमिकल में तीन हज़ार प्लस डिस्ट्रीब्यूशन और इनका जो डीलरशिप का कंपनी का अक्रॉस इंडिया प्लान है। Close to seventy nine percent of revenue derive from export market, तो इनका जो मेन जो सोर्स ऑफ रेवेन्यू है वो एक्सपोर्ट मार्केट है और वहीं से अब आपको दिख सकता है कि यहाँ पर किस तरीके से आने वाले क्वार्टर्स में ग्रोथ देखने को मिलती है, क्योंकि ओवरऑल अगर हम बात करें आउट ऑफ इंडिया लेवल पे ज़्यादा चीज़ें चेंज हुई नहीं है और इसके कारण यहाँ पे आने वाले टाइम में ग्रोथ आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के डेट टू इक्विटी रेशो, वो यहाँ पे सुधरता हुआ नजर आता है। वहीं अगर हम बात करें रोबस्ट रिटर्न रेशो, कंपनी के return on capital employed sixteen point nine point six से बढ़कर sixteen point one, return on equity nine six point eight percent से बढ़कर सिक्सटीन परसेंट तक हो चुके हैं फाइनेंशियल ईयर सेवनटीन से ट्वेंटी वन। तो चार साल में कंपनी ने एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ स्टोरी यहाँ पे पेश की है और वो यहाँ पे कहीं ना कहीं होती हुई नज़र आती है। की माइलस्टोन में बात करें तो अब कंपनी 2020-21 में कंपनी ने दो नए प्लांट की, दो नए प्लांट की यहाँ पे कंपनी ने कमीशन किए हैं, जिसमें इन्होंने डबल डाउन कर दी अपनी जो कैपेसिटी थी वो इक्कीस हज़ार छः सौ। उसके बाद न्यू फॉर्मुलेशन प्लांट कंपनी ने निकाला है, मल्टीपर्पज़ प्लांट आने वाला है, स्कीम ऑफ अरेंजमेंट आ चुकी है जो कि इंडिपेंडेंट लिस्टिंग करेगी क्लोरो अल्काइली और उसके डेरिवेटिव की, जिससे कि शेयर होल्डर की जो वैल्यू है वो अनलॉक होती हुई नजर आएगी। और साथ ही साथ जो इनका सिंगापुर एक्सचेंज में जो लिस्टिंग है उसको भी यहाँ पर जो है उसको हटाने की बात चल रही है, वहाँ से डीलिस्ट करवाएंगे और उसको आगे आने वाले समय में चीज़ें चेंज करती हुई नजर आएगी। पिगमेंट बिजनेस की अगर हम बात करें तो लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है कंपनी पूरे वर्ल्ड वाइड में, ग्लोबल मार्केट में 14% का मार्केट शेयर है और कंपनी लीडर है इसमें और टॉप थ्री ग्लोबल प्लेयर्स में कंपनी आती है। स्ट्रॉन्ग ग्लोबल प्रेजेंस है सात सत्तर से ज़्यादा कंट्रीज़ में और इनका जो मेन मार्केट शेयर है वो भी यहाँ से बाहर से निकल के आता है। अब कंपनी को फोकस करना होगा क्लाइंट रिलेशनशिप, ताकि 90% जो क्लाइंट्स हैं वो कंपनी के वहीं से रिपीटेड कस्टमर आते हैं, जिसके कारण क्या होता है कंपनी ग्रो ज़्यादा तेज़ी से होती है। जब रिपीटेशन होता है कस्टमर का तो मार्केटिंग और सेल्स में ज़्यादा फोकस कंपनी को करना नहीं पड़ता है और इस सेक्टर में ज़्यादा मार्केटिंग और सेल्स पे है भी नहीं, बट जो कंपनी का है जो ऑपरेशनल परफॉर्मेंस है उस पर कंपनी को बस एक फोकस करने की ज़रूरत है। बाकी रिजल्ट्स और कंपनी ग्रोथ काफ़ी हद तक सही होने वाली है, क्योंकि ओवरऑल टर्म्स में नंबर्स काफ़ी अच्छे मेरे को आने की संभावनाएँ लगती है। वहीं प्रोडक्शन मेट्रिक टन में बात करें तो वो भी ग्रोथ होती हुई नजर आती है। ओवरऑल डिसेंट नंबर है, वो कभी से पिछले चार सालों से सेम ही चल रहे हैं। बट एक्सपोर्ट की अगर हम बात करें 78% एक्सपोर्ट कंपनी फाइनेंशियल ईयर 21 में कर रही है और ये चीज़ काफ़ी तगड़ी है। इबिटा मार्जिन की बात करें तो इबिटा मार्जिन अगर हम फाइनेंशियल ईयर वाइज बात करें तो अभी तो काफ़ी इंप्रूव हो चुका है, जो कि कंपनी को आने वाले क्वार्टर्स में और आ, मेरे हिसाब से जब ऑपरेशनल परफॉर्मेंस और थोड़ी सही होगी तो वो यहाँ पे थोड़ा और सही नज़र आएगा। पिगमेंट बिजनेस का अगर हम इंडस्ट्री और यूज़ दें तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर यूज़ किया जाता है वो है प्रिंटिंग, इंक प्रिंटिंग में, और उसके बाद है पेंट क्लोटिंग, पेंट कोटिंग में, और उसके बाद प्लास्टिक में कंपनी का जो है वो यूज़ किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कंपनी के आने वाले साल को ड्राइव करेगी और माना जा रहा है कि 2026 में कंपनी तक 4.5% की सी ए जी आर है, जो कि प्रीटी डिसेंट है, ज़्यादा सी ए जी आर नहीं है but still it decent C A G R के साथ कंपनी ग्रो करने वाली है। कंपनी की अगर हम बात करें तो टोटल 49,380 टन का, टन पर एनम का यहाँ पर कंपनी की जो कैपेसिटी है और ब्रांडेड कंपनी एग्रो केमिकल और फॉर्मुलेशंस है, जिसमें कंपनी का ही बहुत सारे प्रोडक्ट है जो काफ़ी तगड़े कंपनी यहाँ पर ग्रोथ करती हुई नजर आती है। कैप्टिव कंजम्पशन में टेक्निकल ग्रेड पेस्टिसाइड्स आते हैं, पेस्टिसाइड्स फॉर्मुलेशन आते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। और कंपनी का जो टू फोर डी ब्रांड है वो काफ़ी तगड़ा है, जो कि कंपनी ने अपनी अभी जो कैपेसिटी है उसको डबल डाउन कर लिया है। और कंपनी के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो यहाँ पर नई नए कैपेक्स और कर रहे हैं, जिससे मल्टीपर्पज़ प्लांट बनाए जा सके और जो कहीं ना कहीं और चीज़ों को और, और डिमांड को ड्राइव करने में हेल्प करेंगे। रजिस्ट्रेशन बेस बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। 290 से फाइनेंशियल ईयर 21 में 310 हो चुका है एक्सपोर्ट बेस, और प्रोडक्शन मेट्रिक टन भी यहाँ पे काफ़ी हद तक ग्रो करता हुआ नजर आया। आप देख सकते हैं अठारह हज़ार एक सौ पैंतालीस से सत्ताईस। तो ये ये चीज़ें हैं जो जिस तरीके से कैपेसिटी एक्सपेंशन काम चल रहा है, कैपेसिटी एक्सपेंड हो रही है, वो कहीं ना कहीं कंपनी को हेल्प करेगी in terms of growth. Net sales और एक्सपोर्ट की भी यहाँ पे ग्रोथ है। और वहीं अगर हम बात करेंगे ईबिटा और ईबिटा मार्जिन काफ़ी तगड़े हद तक इंप्रूवमेंट होते हुए नजर आते हैं। अब आ जाते हैं कंपनी के एग्रोकेमिकल बिजनेस में, जिसका जो मेन मेन आप देखेंगे हर्बिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, फंगिसाइड्स कंपनी के तीन मेन प्रोडक्ट हैं, जो अभी हर्बिसाइड्स 21 से 24.6% हो चुका है और कंपनी का इंसेक्टिसाइड 14 से 16% हो चुका है। वहीं अगर हम बात करें 13 से 16% हो चुका है फंगिसाइड। तो हर सेक्टर में कंपनी ने ग्रोथ की है और पोटेंशियल बता रहे हैं कंपनी कितना पोटेंशियल कंपनी को लगता है। इंडिया में जो है per annum hectare pesticides पर पेस्टिसाइड्स किलोग्राम पर हेक्टेयर की अगर हम बात करें तो मात्र 0.6 है। वहीं अगर हम वो चीज़ चाइना में देखते हैं तो 13 किलोग्राम पर हेक्टेयर की निकल के आती है। ये चीज़ बता रहे हैं कि मार्केट कितना पेनिट्रेशन बाकी है और आने वाले टाइम में कितना मार्केट है यहाँ पर बन सकता है। ग्लोबल क्रॉप प्रोटेक्शन की बात करें तो 59 बिलियन डॉलर का मार्केट बन चुका है। जो प्रोडक्शन अगर हम बात करें प्रोडक्शन वर्थ 3 बिलियन डॉलर की जो है वो ऑफ पेटेंट हो चुकी है 2017 से 20 में, और जिसके कारण स्ट्रॉन्ग अपॉर्चुनिटी आती है जेनरिक एग्रोकेमिकल प्लेयर्स की, और वो इस चीज़ को ड्राइव करती हुई नजर आती है। India fourth largest global producer है पेस्टिसाइड्स का, जो कंपनी हेल्प करता है, और साथ ही साथ यूएस, जापान और चाइना के बाद इंडिया ही एक ऐसी कंट्री जो सबसे बढ़िया लेवल पे और बड़े लेवल पर बनाती है, और कंपनी एक एक्सपोर्ट लीडर है। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया आने वाले साल में कंपनी ग्रोथ करती हुई नजर आएगी, जो आपको साफ दिखा सकते हैं। फाइनेंशियल ईयर 24 में पिगमेंट डिवीजन का कंपनी का रेवेन्यू टारगेट कंपनी का बता रही 1200 करोड़ का रेवेन्यू टारगेट कंपनी ने लिया है, और फाइनेंशियल ईयर 20 में एग्रोकेमिकल में 2000 करोड़ का रेवेन्यू टारगेट है। तो ये जो है आपको जो शेयर प्राइस है यहाँ से भी डबल डाउन और ट्रिपल डाउन होती हुई नजर आ सकती है आपको फाइनेंशियल ईयर 24 तक। तो यहाँ पर अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, आप देख सकते हैं मैनेजमेंट कमेंट्री काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसके अलावा रीस्ट्रक्चरिंग के बाद मेरे हिसाब से काफ़ी हद तक यहाँ पर चीज़ें हैं वो चेंज होती हुई नजर आएगी। और इसके जो एक्सपेक्टेड रेवेन्यू वो आप देख सकते हैं, ये प्लांट ऑलरेडी कमीशन हो चुका है, ये प्लांट ऑलरेडी कमीशन हो चुका है, और ये जो तीन हज़ार के छः छः हज़ार का है वो फाइनेंशियल ईयर 23 तक आ जाएगा। तो उसके कारण भी यहाँ पर काफ़ी बड़ी जो है ड्राइव होती हुई नजर आएगी। फाइनेंशियल स्नैपशॉट ऑलरेडी हमने ले लिए हैं। अब आ जाते हैं स्कीम ऑफ अरेंजमेंट, जो मैंने आपको बताया था कि क्या शेयर में चल रहा है। तो MEGHMANI organics लिमिटेड करके अभी हमारी कंपनी है वो लिस्टेड है। अब क्या होगा कि हम देखेंगे कि जो कंपनी के जो जो भी कंपनी का एमएफएल का काम है वो इन्वेस्टमेंट इन एमएफएल है, वो यहाँ पर डीमर्ज हो जाएगा, एग्रोकेमिकल डीमर्ज हो जाएगा, पिगमेंट डीमर्ज हो जाएगा, और ये डीमर्ज होके ऑर्गेनोकेम लिमिटेड बनाएंगे, wholly owned subsidiary of MEGHMANI organics limited ये बनाएंगे। और यहाँ पर फिर जो अदर बिजनेसेस हैं और क्लोर अल्काइली और इट्स डेरिवेटिव हैं जो करके फिनकेम लिमिटेड में जो थे वो यहाँ पे बना के एक नई कंपनी बनाएंगे और वो चली जाएगी एमएफएल, और इसको अलग से लिस्ट करेंगे, इसको अलग से लिस्ट करेंगे। स्वैप रेशो रहेगा वन इस टू वन, और एमओएल जो के जो शेयर होल्डर हैं उनको 94 शेयर्स मिलेंगे दस रुपये के भाव में फॉर एवरी 1000 शेयर्स, जो कि एक एक रुपये के शेयर उन्होंने होल्ड कर रखे थे वो बनेंगे मेघमणि फिनकेम लिमिटेड के।
तो नेम आफ्टर चेंज होने के बाद मेघमनी ओग्नो केम हो जाएगा, तो ये एम ओ सी एल आप बोल सकते हैं, एम ओ सी एल हो जाएगा। तो यहाँ पर कौन कौन से बचेंगे, पिगमेंट डिवीजन बचेगा, एग्रोकेमिकल डिवीजन बचेगा और एम एफ एल का जो इन्वेस्टमेंट है वो बचेगा। तो और एम एफ एल का जो इन्वेस्टमेंट है यहाँ पर इसको अलग से लिस्ट कर देंगे, तो फिर उसमें क्या क्या आएंगे कि जो क्लोर अल्काइली है और उसके डेरिवेटिव है वो यहाँ पर आ जाएंगे। कंपनी का जो ट्रेडिंग इक्विटी इन्वेस्टमेंट और एम एफ एल है वो यहाँ पे जो एम एफ एल से एम एफ एल से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर आ जाएगी और ये सारी जो है दो अलग अलग कंपनियाँ लिस्ट हो जाएगी, जिसके कारण क्या होगा कि वैल्यू अनलॉक होने में हेल्प मिलेगी और दोनों को N S E B S E पर अलग अलग तरीके से यहाँ पर कहीं ना कहीं लिस्टिंग हो जाएगी, जिसके कारण काफ़ी हद तक आप कह सकते हैं जो क्लोरो अल्काइली और उसके डेरिवेटिव है वो इंडिपेंडेंट और सस्टेनेबल बिजनेस है और वो यहाँ पर कहीं ना कहीं अच्छी खासी ग्रोथ देंगे शेयर होल्डर्स को और उसके कारण वैल्यूएशंस भी सही आके जा सकेंगे। वहीं डीलिस्टिंग करने की बात चल रही है मेग, MEGHMANI organics लिमिटेड का जो एस जी एक्स का डीलिस्टिंग का प्रोसेस है वो करने की चल रही है। Saving in high recurring cost of listing, जिससे कि सेविंग हो सके हाई रिकरिंग कॉस्ट और एडिशनल कंप्लाइंस कंपनी के थर्ड एक्सचेंज पे नहीं हो, only five percent of equity shares now listed. तो वहाँ पे केवल पाँच परसेंट ही शेयर्स लिस्टेड हैं जो ट्रेड हो रहे हैं, तो अभी वहाँ से चीज़ें जो है ये आप देख सकते हैं। कस्टोडियन में केवल पाँच परसेंट शेयर है, बाकी इंडिविजुअल प्रमोटर्स और क्यू आई बीज़ के पास हैं। तो अगर ये सारी कंपनी पाँच परसेंट शेयर होल्डर्स को वहाँ से डीलिस्ट कर देती है तो वहाँ की जो फालतू की कॉस्ट है जो कंपनी की कंपनी को यूं ही बिना काम पेमेंट करनी पड़ रही है वो यहाँ से निकल के आ जाएगी, जिससे भी वैल्यू अनलॉक कर और निकलता हुआ नजर आएगा। तो ये जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं आगे आने वाले समय में ड्राइव करेगी चीज़ों को और ये सारी चीज़ें चेंज होती हुई नजर आएगी। रिस्ट्रक्चरिंग की अगर हम प्रोसेस की बात करें तो ऑलरेडी कंपनी ने prior approval Singapore stock exchange का ले चुकी है, फाइलिंग फाइलिंग एप्लीकेशन फाइल कर चुकी है एनसीएलटी के पास अपनी जो MEGHMANI organics को हम किस तरह से डीमर्ज करेंगे, सैंक्शन हो चुकी है एनसीएलटी में, अप्रूवल अप्रूवल आ चुका है थर्ड मई को और फाइलिंग एनसीएलटी विद आरओसी के साथ जो फाइलिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब इन्फॉर्मेशन मेमोरेंडम की जो बात है वो यहाँ पर चल रही है कि listing approval in respect of Meghmani Organics limited new company और मेघमनी फिनकेम लिमिटेड, तो trading will be suspended during this period. तो वो जो है वो पूरी प्रोसेस चल रही है और इनको लगता है quarter two financial year twenty two में इसका जो अप्रूवल है वो मिल जाएगा और दो अलग अलग कंपनियां हो जाएगी और उसके बाद quarter two financial year twenty two में ही इसकी डीलिस्टिंग भी हो जाएगी। तो इसके बाद कंपनी में काफ़ी वैल्यू अनलॉक होगी और मेरे हिसाब से आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छी ग्रोथ के चांसेस यहाँ बनते हैं। अब आ जाते हैं कंपनी के चार्ट में। ये चार्ट में आप देख सकते हैं MEGHMANI organics लिमिटेड का ये मंथली चार्ट है और आप देख सकते हैं कितनी बड़ी यहाँ पर जो है राउंड बॉटम फॉर्मेशन यहाँ पर कंपनी के स्टॉक ने बनाई है और यहाँ से और एक बड़ी ग्रोथ यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है आने वाले क्वार्टर्स में, क्योंकि जो कंपनी है वो एक ग्रोथ फेज में काम कर रही है और वो जो है ऑलरेडी कंपनी बढ़ना स्टार्ट कर दिया है, बट स्टिल यहाँ पे काफ़ी पोटेंशियल बनता है जो हम आपको वीकली और मंथली चार्ट में दिखाते हुए नजर आते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कंपनी के वीकली चार्ट की। तो वीकली चार्ट में आप देखो ये कितना अच्छा फॉर्मेशन कंपनी ने ऑलरेडी दिया है और ये जब यहाँ से जो क्रॉस किया था ये कंपनी का जो है ये जो कंपनी का सबसे बड़ा रेजिस्टेंस था जो कंपनी ने दो हज़ार अठारह में क्रॉस किया था, तो अभी ये वापस दो हज़ार इक्कीस में ग्रोथ हुआ है विद स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम। तो दो हज़ार इक्कीस में जब कंपनी ने ये जो पिछले दो क्वार्टर्स में तीसरे क्वार्टर मतलब दो या तीसरा, हाँ तीसरा जो क्वार्टर था वो यहाँ पर एक सौ तीस रुपये को लेवल को क्रॉस करता है और उसके बाद ये शेयर अभी आप देख सकते हैं एक नए नए आप कह सकते हैं वापस से एक सौ तीस रुपये पर टच नहीं किया है और यहाँ पे एक सौ तीस रुपये का एक स्ट्रॉन्ग बेस यहाँ पे कंपनी का बनता हुआ नज़र आता है। तो ये आपके लिए बेस प्राइस रहेगी, इससे नीचे आपको सेल करना है और इससे ऊपर आपको बाय करना है। तो ये तो एक डिसिसिव लेवल आ गया। अब इसके बाद है कि टारगेट्स क्या हो सकते हैं। तो अगर ये एक सौ तीस के रुपये के ऊपर ही रहता है शेयर और यहाँ पर सस्टेनेबिलिटी अगर आ जाती है तो आपको पहला जो टारगेट है शॉर्ट टर्म टारगेट 150 का, और अगर हम शॉर्ट टर्म टारगेट टू बात करेंगे तो अगर डेढ़ सौ रुपये पे और उसके बाद एक दो एक न्यूज़ और आने की अब ज़रूरत पड़ेगी तो ये शेयर एक सौ पचहत्तर रुपये मतलब पच्चीस पच्चीस रुपये के दो यहाँ पर जंप मार सकता है। वन थर्टी एट पे भी चल रहा है तो यहाँ से बारह रुपये तो मिल ही जाएंगे आपको अगर आप एक ट्रेडर हैं। ऑलरेडी शेयर यहाँ पे जा चुका है, वन फिफ्टी के लेवल्स को टच करके आ चुका है। बट यहाँ से अब देखना पड़ेगा कि ये जो कैंडल बनती है, अगर हम बात करें वीकली या डेली चार्ट में, तो डेली चार्ट की अगर हम बात करते हैं तो डेली चार्ट में आप देख सकते हैं, डेली चार्ट में यहाँ पर कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पर बन रहा है और वो मेरे को लगता है 120 का जो लेवल है ये वाला एक रेंज बाउंड ट्रेड बन सकता है। तो अगर आप ट्रेडर हैं तो यहाँ पर रेंज बाउंड ट्रेड मार सकते हैं, बट अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो मेरे हिसाब से आपको ये देखना होगा कि जो आपका 120 125 रुपये का जो लेवल है वो यहाँ पर कितने टाइम तक मेंटेन रहता है। अगर यहाँ से अगर चीज़ें थोड़ी सी कंसोलिडेट करती है तो बाई करने की राय नहीं होगी। अगर यहाँ से ब्रेकआउट आता है यहाँ पर आपको तो फिर आपको बाय करने की राय है और 150 से आपको 200 रुपये तक के लेवल्स फटाफट देखने को मिल जाएंगे शेयर्स में, क्योंकि जैसे जैसे ये चीज़ें डीमर्ज और ये अप्रूवल मिलते जाएंगे कंपनी काफ़ी ग्रोथ करेगी, क्योंकि इससे वैल्यू अनलॉक होती है और साथ ही साथ कंपनी में आने वाले टाइम्स में ग्रोथ तो है ही, जिसको हमने अभी देखा और पढ़ा और समझा। तो यहाँ से मेरे को लगता है कंपनी करीबन डबल डाउन होने की टारगेट रखते हैं हम। लॉन्ग टर्म जो टारगेट है वो मतलब कि करीबन मेरे हिसाब से तीन सौ रुपये का टारगेट बनता है, जो आपको एक साल में देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी की कैपेसिटी एक्सपेंड हुई है, कंपनी का एक्सपोर्ट बिजनेस काफ़ी तगड़ा है और साथ ही साथ कंपनी बड़े प्लेयर्स में काम करती है जिसमें मार्केट शेयर कंपनी का बड़ा सारा है, तो वो चीज़ें ड्राइव करेगी। और वो ये टेक, ये फंडामेंटल्स हो गए, टेक्निकल भी कंपनी के सपोर्ट कर रहे हैं। I think bottom bottom up की जो इक्वेशन है वो यहाँ पे सॉल्व होती हुई नजर आती है। ये आप देख सकते हैं bottom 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 round bottom round bottom formation आप ये देख सकते हैं, राउंड बॉटम फॉर्मेशन जो कि कंपनी को ग्रो करेगा। और यहाँ से अब हमारे को देखना पड़ेगा जो ये जो डोजी बन रहा है ये डोजी किस तरफ जाता है और आज का जो शेयर ट्रेंड है अगर ये यहाँ पर अगर ग्रो होता हुआ नज़र आता है ऊपर की तरफ तो ये शेयर और आगे बढ़ने की संभावनाएं पैदा करता हुआ नजर आएगा। तो ये सारी चीज़ें उसको ड्राइव करेगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। इसी तरह की अपडेट्स के लिए MEGHMANI organics की कोई भी रिलेटेड न्यूज़ है कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं और साथ ही साथ हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन करें जहां पर आपको सारी अपडेट्स देखने को मिल जाएगी। Thank you so much.